अलो दूस्तों मैं आपको दोस्टा जी एक फरस एक नए वडियो के साथ में दूस्तों और आप रॉनॕ में जानेगे 5S के वारे में 5S क्या होता है और और हम उपने वर्क एरिया में इसको कैसे implement कर सकते हैं कि स्बसे पहला अगर हम बात करें rigor mechan company से इन ओर्डर में सूबयोस्ता मैंन्स साइन यानि कि सचता सिकेति सु यानि कि स्टेंडर डाइ इसमान की करन एंड सिट सु यानि कि SAP अनुसासण तो दोस्तों सोब से पहले हम जानेंगे फर्ष्ट – एश के बारे में तो दोस्तों जो पहला ऐस है वो है Siri, means Short, यानि की छटाई, छटाई का मतलब कार जचल से अवस्तिक वो अनवस्तिक बस्तों को अलग-अलग करना होता है, जैसे कि कुछ बस्तिक यां जिनका यूज हमें कभी नहीं होता, means unnecessary item साथ ही साथ कुछ परस्तों ऐसी होती हैं जिनके हमें ज़रूरत पढ़ती तो है लेकिन कभी और means necessary item दोस्तों अब हम कैसे यह decide करेंगे कि कौन से जो आइटेम में वो necessary है और कौन से unnecessary इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है जैसे कि not needed at all means कुछ ऐसे item जिनकी हमें कभी जरूरत नहीं पढ़ती जैसे कि दोस्तों मसीनों से हमारा जो scrap निकलते हैं उनकी हमें कभी जरूरत नहीं पढ़ती needed but not here कुछ ऐसे item जिनकी हमें जरूरत तो है लेकिन कहीं और जैसे कि दोस्तों जो groceries के समान होते हैं उनकी जरुरत हमें kitchen में होती है तो उनको हमें kitchen में ही रखना चाहिए needed but not so much quantity कुछ ऐसे item जिनकी हमें जरुरत तो है लेकिन कम मात्रा में जैसे कि दोस्तों हम industry में जो tool use करते हैं उनकी जितनी हमें tools के आउसकता होती है उतनी tools हम अपने पास में रखते हैं needed but not now कुछ ऐसे item जिनकी हमें जरुरत तो है लेकिन अभी नहीं जैसे कि दोस्तों आप इस pic में देख रहे हैं यहां पर मैंने एक example के through जैसे कि motor और gearbox ले रखा है इनकी हमें जरुरत कब पढ़ती है जब यह हमें किसी machine में आप हो जाते हैं यानि कि जब replacement करना होता है तब हमें इनकी जरुरत पढ़ती है उसके बाद दोस्तों red tag and yellow tag red tag and yellow tag का मतलब यह है दोस्तों कि जब हम necessary और unnecessary item को अलग-अलग कर लेते हैं तो उनको हम फिर tagging कर देते हैं जिससे कि अगर कोई यह भी चेक करने आया कि कौन से item necessary है और कौन से unnecessary तो वहां पर उसको आसानी से पता चल जाता है से तो means set in order यानि कि सूब वस्ता इसमें पतेग वस्तों के लिए एक जगन रधारत की जाती है और वह वस्त उसी जगह पर रखी जाती है जिससे कि हमें जब उस item की ज़रूरत पड़े तब हमें वह आसानी से मिल जाए इसके लिए दोस्तों हमें एक formula यूज करते हैं कि give everything a place and a place for everything जैसा कि टूलरू में हर एक टूल को उसके जगह पर रखते हैं जिससे कि हमें जब किसी टूल के आउसकता पड़ती है तो हम उसे उसकी जगह से ले सकें और हमें उसको डूड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती जिससे कि हमारा जो searching time है वो काफी ज़्यादा save हो जाता है उसके बाद दोस्तों जो third S आता है वो है say so means sign यानि कि सवच्चता इसमें कारिशेतर की अच्छी तरीकी से सफाई की जाती है और सफाई के दौरान समस्याओं की जाज की जाती है काफी सारी industry में 5S के लिए एक सम standardize में समान की करण इसमें हर एक चीज को standardize किया जाता है और उसका पालन किया जाता है साथी साथ कुछ ऐसी रूल्स बनाए जाते हैं जिसे कि समस्याओं आसानी से पता चल सकते हैं जैसे कि दोस्तों आप इस पिक में देख रहे हैं इसमें हर एक आइटम के लिए उसके इसमें सित्सूके यानि कि सश्टैन मिंस अनुसासन दोस्तों जैसा कि हमने 4S कर लिया तो अब हमें इसके लिए कुछ रूल्स बनाने पड़ते हैं जिससे कि जब हम आगे 5S करें तो इन इमों का पालन करें अनुसासन के लिए वर्कर को ट्रेनिंग देना और उन्हें रूल्स के बारे में बताना होता है दोस्तों 5S का जो benefit है इससे product की quality में improvement होता है time की budget होती है और साथ साथ cost saving भी होती है और accident की जो chances होते हैं बहुत ही कम होते हैं तो दोस्तों हमने 5S के basic basic बारे में जाना कि 5S क्या होता है और हम उसको अपने work area में कैसे implement कर सकते हैं तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को like करें, share करें, comment करें और हमाया चनल को subscribe करना ना भोलें थैंक्यू दोस्तों थैंक्यू